सदीग साहब आप लोगों की ट्रेनिंग तो ठीक होगी तो होगी फिलवक्त कारकरदगी आप लोगों की बिल्कुल ठीक नहीं है ये देखें ये एक मुझरिम पकड़ा मुबाइल चोरी का ये देखें इसको पकड़ा ये थाने में पानी पीने के बहाने दौल गया और उसके ये ओमर जी और तेरा कसन है ये मुझरम है वो पानी पीन गया दोड़ गया है जी हमें बालू में तीन चार घंटे पुलिस को वक्त पड़ गया तब जाके इसकी गिरिफतारी दुबार अमल में आई है अच्छा जी जी और ऐसा तेज आदमी जी पुट्टा केंदे जी मैं चलो बारों टूटी तो पानी पी के वापस आजयागा ते थाने को दोड़ गया है और जो पुल्स भी दोड़ा लगी है ते पिंड पहुंचे है तो थे बक्रिया दिनाल बक्रा बानके नहर चो पानी बी रहा थी और पुल्स लोग एके बैबै करन लग पे आए मैं जाके मारे या पूशल ते छुटा दे सिता नहर चिंदे का है ओतो बर मैं गिला गिला बक्राई चोक के लिए आया है तो सर जी देखो तो सही बक्राई जैसा मिक्स होया है हरे भी बक्राई लगना थी और में आता वसलम लगना थी बजाय तो एक मामूली वाका लगता है लेकिन इससे पुलिस की गेर जिम्मेदारी खुल कर सामने आगी है अजी अगर मुल्जम को प्यास लगिए तो इनका फर्ज है कि उसको पानी मंगवा कर पिलाए यानि कि ये क्या बात हुई कि उसको बाहर जाने की इजाज़त दे दे कि जाओ पानी पीने चले जाओ और वो मुल् है मैं तो बूती लेने जाता है इसलिए मेरे दिल में कहीं यह ओनम्बर काम ना कर जाए फिर मैंने सोछा वहर सुच्राइब कोई implicationरी तुर गारता है तुन्दूर अला सिर्व इनुवेख के कहनता गया लो फेर आ गया जी सर जी पानी पीने की इजाज़त शुरू से ही मुश्कूग रही है दरजीया तुम्हे याद है जब तुम आफिस से बाहर जाती थी तो मैं पानी पीने के बहाने तुमारा पीछा करता था मैं तो इस मुझरिम पर है कि एक तो यह मुबाइल चोरी करता है उपर से पुलिस को चक्मा देगा और नहीं सर जी मैंनों वाक़ी प्यास लेगी इसी मेरे जहन ही चाहा है अथी पुलिस दूरूत है है थाने पानी ना ही पिया है इस करके मैं पिंडों पानी पीने चला गया इनने समझे आ रहे ना सके है पेंड तरे बड़ा मिनल वाटर दी नहर वक दी है हम उबला हुआ पानी पीते है रदिया रोज उबले पानी की दोप उतना लेके आती है एक अपने लिए एक मेरे लिए पो यह हो तो मेंनु भी थाने उबले पानी प्या शड़ते मैं ना पेंड जांदा तू थाने आया पी मामे वाल नहीं आया है और जिते रदिया पेंड ही है मेनु भी मामा ही समझे लो तू मेरा पान्जा है मुल्चन मेरा पान्जा हुए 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 ह अच्छा। अब बॉइल हुए, नाल मखन ते जैम भी हुए, ते सम्झो बच गए है। नजरीन यहां वक्त हुआ है एक ग्रेक का हमारे साथ रही है। अमारे स्यासतदान लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते थे। तो मैं उनको कहता था के मुठ रखो। मगर यह लोग नई बात आए। अब उन्होंने लेवल कर दिया है। बलके ऐसे लेवल किया है जैसे अंजिनियर लेवल स्कोप से जमीन लेवल करता है। अब तो वो क्या कहते है के नैब की सफ में खड़े हो गए जरदारी नवास। क्या त Français क्या है